Hello students, welcome और welcome back to class English simplified and thank you so much for joining us. तो student, The Summer of the Beautiful White Horse ये हमारे चैप्टर का नाम है जो कि क्लास इलेवेंथ Snapshots बुक का चैप्टर नंबर वन है और इसके हम एक्स्ट्रा क्वेश्चंस एंड आंसर्स को यहाँ पर कवर कर रहे हैं। तो स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन है, What was the problem the children faced after getting the horse back? कि बच्चों के सामने जो दोनों बच्चे थे आराम और मुराद, उनके सामने क्या प्रॉब्लम फेस उनको करनी पड़ी अपने हॉर्स को वापस लाने के लिए, घोड़े को वापस लाने के लिए। तो आंसर है the horse dropped Aram and after then he ran away somewhere. अब जो घोड़े ने क्या किया कि आराम को अपने ऊपर से नीचे गिरा दिया और उसके बाद वो कहीं भाग गया। It took almost half an hour for Mourad to find the horse. और उसके साथ साथ जो मुराद था वो जब घोड़े को ढूंढने के लिए गया, हॉर्स को ढूंढने के लिए गया, तो उसको लगभग आधा घंटा वापस आने में लग गया, उसको ले वापस लेकर आने में। The problem in front of both the boys were where to hide this horse. अब दोनों बच्चों के सामने, दोनों लड़कों के सामने क्या प्रॉब्लम थी कि वो इस घोड़े को कहाँ पर छुपाएं। Now because it was morning and everyone was awake, क्योंकि सुबह हो चुकी थी और हर व्यक्ति अब जाग चुका था, गांव वाले जाग चुके थे, क्योंकि वो लोग अर्ली मॉर्निंग उस पर घुड़सवारी करते थे और सबके उठने से पहले उसको वो बाग में जाकर छुपा देते थे। लेकिन अब क्योंकि घोड़ा ही कहीं दूर भाग गया था तो उसको ढूंढ के लाने में काफ़ी टाइम लग गया और इतनी देर में सुबह हो गई और सभी लोग जाग गए। तो अब वो लोग डरने लगे कि इसको अब कहाँ छुपाएं, अब तो लोगों को पता लग जाएगा। सेकंड है, Where did the boys hide the horse for the night? कि लड़कों ने रात को घोड़े को कहाँ पर रखा था। तो आंसर है, the boys walked the horse quietly to the barn of a deserted vineyard. कि लड़के जो है घोड़े पे सवार होकर चुपचाप एक सूखे हुए अंगूरों के बाग में चले गए। The owner of this barn was a farmer named Fatvazian. और इस खेत का जो मालिक था उसका नाम क्या था? उसका नाम था फतवाजियन। और there was some oats and dry alfalfa in the barn. और इस बाग के अंदर क्या था कि कुछ ओट्स थे और कुछ सूखे हुए अल्फाल्फा थे। It was there that they kept the horse. और यहीं पर उन्होंने अपने घोड़े को रखा। तो रात में वो घोड़े को छुपाने के लिए इस बाग में गए जो कि फतवाजियन नाम के फार्मर का ये खेत था और जहाँ पर सूखे हुए ओट्स और ड्राई अल्फाल्फा थे। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, Who was John Byro, what concern did he express? कि जॉन बायरो कौन थे और उन्होंने क्या चिंता व्यक्त की। तो आंसर है, John Byro was an Assyrian farmer who out of loneliness. कि जॉन बायरो एक असीरियन फार्मर थे और जो कि बहुत ही ज़्यादा अकेले थे। Had learn to speak Armenian. और उन्होंने अपने अकेलेपन की वजह से ही आर्मीनियन लैंग्वेज को सीखा था। He was very sad Because one month ago his white horse was stolen. वो बहुत ही ज़्यादा उदास थे क्योंकि एक महीने पहले जो उनका वाइट हॉर्स था वो चोरी हो गया था। He loved this horse very much और वो इस घोड़े को बहुत ज़्यादा प्यार करते थे। He had a four wheeled carriage which used to run with the help of a horse और उनके पास एक चार पहियों वाली गाड़ी थी जो कि एक घोड़े की मदद से चला करती थी। Without the horse the cart was useless. अब क्योंकि उनका जो घोड़ा है चोरी हो गया था और उसकी वजह से जो उनकी कार्ट थी वो भी यूजलेस हो चुकी थी। वो जो घोड़ा गाड़ी थी अब वो चल नहीं सकती थी और एक वो अपने घोड़े को बहुत ज़्यादा प्यार करते थे तो इसी वजह से वो बहुत ही ज़्यादा उदास थे और उन्होंने अपनी यही चिंता जो थी वो आराम के सामने पेश की। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, Mourad showed a special concern for animals, justify. कि जो मुराद है वो एक स्पेशल कंसर्न था उसका जानवरों के लिए, एक बड़ा ही लगाव रहता था। तो अपने इस आंसर को आप जस्टिफाई कीजिए। तो आंसर है Mourad understood animals very well, कि जो मुराद है वो जानवरों को बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड करता था। Not only could he tame a horse but he once healed a wonderful bird robin. अब उसने केवल घोड़े को ही अपने वश में नहीं किया हुआ था, बल्कि एक बार उसने एक बहुत ही सुंदर सा बर्ड था रॉबिन नाम का, उसको भी हील्ड किया था। हील्ड का मतलब कि उसको चोट लग गई थी तो उसने उसका ट्रीटमेंट किया था। It was a pigeon, यह एक कबूतर था। When it was healed it flew away, और जब वो ठीक हो गया, हील्ड हो गया, तो वो कहीं दूर उड़ गया। हुआ क्या था स्टूडेंट्स कि एक घायल पंछी उसके सामने आके गिरा तो उसने उसको बड़े प्यार से उठाया और उसको हील किया, उसको ट्रीटमेंट उसको दिया और जब वो ठीक हुआ तो वो उड़कर चला गया। Aram was very surprised that even the dogs present in John's farm did not bark to Mourad. और आराम तो इस बात पर बहुत ही ज़्यादा सरप्राइज्ड होता था कि जब वो जॉन्स के खेतों में जाया करता था तो वहाँ पर जो डॉग्स थे वो भी उसके ऊपर बार्क नहीं करते थे, भौंकते नहीं थे। Mourad knew how to deal with animals very well. अब मुराद एक ऐसा लड़का था जो कि ये बहुत अच्छे तरीके से जानता था कि एनिमल्स के साथ किस तरीके से डील किया जाता है। वो उनको बड़ी अच्छे से और बहुत ही एक ट्रेंड, अ, मास्टर की तरह उनको अपने वश में कर। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, what did John Byro mean when he said a suspicious man who believe his eyes instead of his heart. कि जॉन बायरो ने ये क्यों कहा था और क्या मतलब था इसका कि एक जो संदिग्ध व्यक्ति होता है वो अपनी आँखों पर विश्वास करेगा बजाय कि वो अपने दिल पर विश्वास करने के, क्योंकि कई बार ऐसा होता है दिल कुछ और कहता है, आँखें कुछ और कहती हैं। तो जॉन बायरो ने ऐसा क्यों कहा कि आँखों पर वो आँखों देखी पर विश्वास करता है बजाय कि इसके कि उसका दिल उसे क्या कह रहा है। तो आंसर है John Byro recognise the horse, कि जॉन बायरो जो है वो अपने घोड़े को पहचान चुका था। It was an exact replica of the one of he own.
क्योंकि उसके दिल ने, उसके दिमाग ने उसको ये कहा कि ये उसका घोड़ा है और वो उसका मालिक है। He refused to believe that the two boys had taken his horse. लेकिन उसने ये मानने से, ये विश्वास करने से उसने मना कर दिया कि इन दोनों लड़कों ने उसका घोड़ा ले लिया। As he knew their family for honesty. और इसके साथ साथ वो ये जानता था कि इन दोनों लड़कों की जो फैमिली है वो किस बात के लिए मानी जाती है, वो जानी जाती है अपनी ऑनेस्टी के लिए। अपनी ऑनेस्टी के लिए इनका परिवार बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है और ये लोग चोरी कभी भी नहीं करेंगे। तो इसी वजह से उनके दिल ने जब कहा, उनकी आँखों ने जब कहा कि ये घोड़ा उनका है, तो उन्होंने अपनी दिल की बात को नहीं माना, बल्कि उन्होंने ये सोचा कि नहीं, ये दोनों लड़के तो चोरी कभी नहीं कर सकते। So even when his rational mind said that it was his horse, his heart refused to believe it. और इसी वजह से जब उनके तर्क संगत माइंड ने उनको ये बताया कि ये तो उनका घोड़ा है, लेकिन उनके दिल ने इस बात को मानने से मना कर दिया, क्योंकि यहाँ पर दोनों चीज़ों के बीच में एक बात चल रही थी कि दिल कह, दिमाग कह रहा था कि उनका घोड़ा है, लेकिन दिल कह रहा था कि नहीं, ये लोग ईमानदार फैमिली को बिलोंग करते हैं तो ये लोग चोरी नहीं करेंगे। और उन्होंने आखिरकार अपने दिल की बातों को माना। तो स्टूडेंट, ये थे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स। उम्मीद है आपको बहुत अच्छे से क्लियर हुए होंगे। वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए, ऑल पर हिट कीजिए ताकि आने वाला हर वैल्यूएबल वीडियो आप तक पहुंचे। मिलते हैं हम आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। Keep watching, stay connected. Thank you.